omshanti. तीस दिसंबर के ईश्वर वरदान में आप सबका स्वागत है। हम सबके अंदर समानता है। समानता कैसी है कि हम सब एक दूसरे को आत्मा समझ करके चलते हैं। हम जब रोल कॉन्शियस होते हैं कि मैं भाई हूँ या बहन हूँ या माँ हूँ या बेटी हूँ, बहू हूँ, सास हूँ, तो हम रोल के अंदर आकर के हम एक दूसरे के साथ में हम उस रोल के आधार पर हम बात करना शुरू करते हैं, जिस कारण से आपस में झगड़े होते हैं। तो परमात्मा कहते हैं रोल को हटाओ, सोल कॉन्शियस बनो। हर सोल, हर आत्मा मेरे नज़र में इंपॉर्टेंट है। अगर परमात्मा हमें आत्मा के रूप में देखते हैं, ना कि हमारे देह देह के पोस्ट पोजीशन के हिसाब से देखते हैं या हमारे रोल के हिसाब से देखते हैं, तो परमात्मा चाहते हैं कि हम भी क्या करें, हम भी एक दूसरे को रोल के हिसाब से ना देख करके हम सोल के हिसाब से देखें। तो सोल तो इनोसेंट होती है, सोल तो बहुत प्यारी होती है। तो हम अगर किसी इनोसेंट सोल के साथ में बात करना चाहेंगे तो कैसे बात करेंगे? गुस्से से उसको कंपेयर करेंगे, जज करेंगे उसको, उसकी कमी कमजोरियाँ बताएँगे, उसको क्या नहीं करना चाहिए बताएँगे कि हम उस इनोसेंट सोल को एक्सेप्ट करेंगे, वो जैसा है जो है बहुत अच्छा है, और अपने टाइम पर उसका रिकॉर्ड जो बज रहा है अंदर पार्ट बज रहा है वो चेंज हो जाएगा अपने टाइम पर। तो ये डिटैचमेंट हो गई। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं समानता की भावना होते भी हर कदम में विशेषता का अनुभव कराने वाले विशेष आत्मा भवा, कि हमारे अंदर जो विशेषताएं हैं उनको हम एक्सप्रेस कर पाएँ। तो परमात्मा कहते हैं हर बच्चे में अपनी अपनी विशेषताएं हैं। परमात्मा कहते हैं हर आत्मा के अंदर जो पार्ट भरा हुआ है वो इटर्नल पार्ट है, है ना, वो कभी मिटता नहीं है। तो हर एक आत्मा के अंदर ओरिजिनल एक पार्ट भरा हुआ है, वो उसके अंदर विशेषताएं भरी हुई हैं। परमात्मा कहते हैं मैंने किसी दिन बैठ करके आत्मा को बनाया नहीं है, आत्मा इटर्नल है, मैं भी इटर्नल हूँ, मतलब अमर है, परमात्मा भी अमर है, इसलिए उनको अमरनाथ कहते हैं। तो परमात्मा भी अमर, हम आत्मा भी अमर, हमारे अंदर जो संकल्प चल रहे हैं वो भी अमर हैं। क्या आप अपने संकल्पों को मिटा सकते हो? नहीं। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि हर एक के अंदर अपनी अपनी विशेषता है, मैंने कभी किसी के अंदर विशेषता डाली नहीं, वो ओरिजिनली है। मैं बस क्या करता हूँ, परमात्मा कहते हैं मैं पर्दा साफ कर देता हूँ, मैं आंखें साफ कर देता हूँ, ये वाली आंख, मैं आंखों को साफ कर देता हूँ और पवित्रता, प्रेम, सुख, शांति ले आता हूँ, जो कि पापों से ढक जाती है वो आँख। और फिर जो टैलेंट्स जो हैं, नेचुरल क्वालिटीज़ हैं, वो बाहर निकलनी शुरू होती हैं, निखरनी शुरू होती हैं। विशेष आत्माओं का कर्म साधारण आत्माओं से भिन्न होता है। हर एक में भावना तो समानता की रखनी है कि हम सब आत्मा आत्मा समान हैं। brahmakumaris से हम ये सीखते हैं कि हर आत्मा समान है, सीनियर जूनियर को हम रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन हाँ, हर आत्मा के कर्तव्य के अनुसार हर आत्मा समान है, लेकिन दिखाई दे कि यह विशेष आत्माएं हैं। हर आत्मा, हर एक के, हर एक में भावना तो समानता की रखनी है, लेकिन दिखाई दे कि यह विशेष आत्माएं हैं। हम हर किसी को इक्वल आत्मा समझ करके हम साथ में कर, कर्म करेंगे, बातचीत करेंगे, लेकिन हमारे अंदर जो विशेषताएं हैं या औरों के अंदर जो विशेषताएं हैं वो दर्शानी चाहिए हमें। विशेष आत्माएं अर्थात विशेष करने वाली, सिर्फ कहने वाली नहीं कि मैं ये करूँगा, मैं वो करूँगा, ऐसे कर दूंगा, वैसे कर दूंगा। उनको करके दिखाना है। अगर उनको patience दिखानी है, उनको patience दिखानी है, बोलना नहीं patience के बारे में। उनको टॉलरेट करना है तो उनको tolerance दिखानी है, करना नहीं है। उनको अगर सहन शक्ति दिखानी है तो दिखानी है, उनको बोलना नहीं है सिर्फ उनको, अगर उनको मधुरता से बात करनी है तो उनको मधुरता से बात करनी है, उनको बोल करके बात नहीं करनी है। तो ये सारी चीज़ें एक्टिंग नहीं है, ये सारी चीज़ें हमें अंदर से महसूस करके करनी है, दिखावे के लिए नहीं करनी है, बोल करके नहीं करनी है, तब जाके हम विशेष आत्मा बनेंगे। लेकिन दुनिया में क्या होता है, दुनिया में बोल करके करते हैं तो फिर वो विशेष आत्मा के जो कैटेगरी है उसमें नहीं आ पाते हैं। वो उनसे सबको फीलिंग आएगी कि ये स्नेह के भंडार हैं, एक्टिंग नहीं कर रहे हैं, वो स्नेह के भंडार हैं। अगर आप सोचो आप किसी से बात कर रहे हो और वे व्यक्ति आपके बारे में जज कर रहा है आपसे, जब आप उससे बात कर रहे हो वो सुन रहा है, हाँ सुन रहा है, अच्छा अच्छा अच्छा, लेकिन उसके चेहरे पे आपको समझ आ रहा है कि मेरे को जज कर रहा है, तो क्या आपको प्रेम झलकेगा? नहीं। तो इसलिए परमात्मा कहते हैं कि उनसे सबको फीलिंग आएगी कि यह स्नेह के भंडार हैं, हर कदम में हर नज़र में स्नेह अनुभव हो, यही तो विशेषता है। और हमें फीलिंग हो जाता है, हम किसी के साथ में बैठते हैं अनईजी क्यों फील करते हैं, या तो हमें वो जज कर रहे होते हैं अपने हमारे पास्ट की वजह से, या अभी प्रेजेंट हमसे वो जजमेंट कर रहे होते हैं हमारे बारे में, तो हमें ऑटोमेटिकली उनसे वाइब्रेशन नेगेटिव आती है। तो परमात्मा कहते हैं कि आप जज मत करो, आप सबकी विशेषताएं देखो और आपके अंदर विशेषता होनी चाहिए कि आप सबसे स्नेह से बात कर पाओ। ये कब पॉसिबल है? जब हम brahmakumaris में आकर के इस ज्ञान को अच्छे से लेते हैं और परमात्मा से जुड़ते हैं। omshanti.